नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज फिर हम आपके लिए पहले तो nifty का और banknifty का ANALYSIS करेंगे, उसका चार्ट स्टडी करेंगे और उसके हाई वेटेज stock, स्टॉक्स को स्टडी करेंगे। फिर उसके बाद उसके बेस पे ANALYSIS करके कल की nifty और banknifty की चाल को समझेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम शुरुआत उस बात से करते हैं कि कल कुछ, अ, जो हमारे दर्शक थे, हरमन प्यारे, जो हमारे व्यूअर्स थे, वो कुछ नाराज़ हो गए कि आपने कब बताया था कि nifty यू टर्न, अ, लेगी। तो ये देखिए, ये 31 अगस्त का NIFTY BABA का जो हमारा Telegram channel है उस पे हमने ये देखिए लिखा हुआ है सुबह 9 बजे कि ग्यारह नौ सौ nifty में टेक यू टर्न, मतलब ग्यारह नौ सौ के पास nifty यू टर्न ले सकती है। और ये किस बेस पे लिखा था, ये देखिए, अगर हम हार्मोनिक पैटर्न के हिसाब से देखें, जिसे हम X A B C D pattern भी कहते हैं और कुछ इसे बटरफ्लाई पैटर्न भी कहते हैं, तो इसमें आप देखिए तो ये जो बना है वो ठीक ग्यारह आठ सौ पैंसठ आठ सौ सत्तर के पास डी बना है, ये देखिए। और अगला जो डी क्या कहता है, ये, ये एक ऐसा पॉइंट होता है कि जहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। तो उसके बाद अगला ये आप देखेंगे कि ग्यारह तीन सौ सत्रह के आसपास, मतलब कि जहाँ पे बी पॉइंट होता है वो हमारा होता है नेक्स्ट टारगेट। उसके बाद अगला होता है सी, ठीक है, और उसके बाद अगला होता है ए। ए के तो मिलने के चांस कम होते हैं। तो ये सी कहाँ पे है, जहाँ मैंने आज से पहले ही पिछले मंथ आपको बताया था कि दस नौ सौ जो इम्पोर्टेंट लेवल है और जहाँ से एक बार nifty घूमी भी है, आपको याद होगा वो है, और ग्यारह तीन सौ तेईस, तीन सौ आठ, तीन सौ तीस, इसके आसपास ये जो पैटर्न निकल के आ रहा है। यही कारण था, कल मैंने आपको बताया था कि ग्यारह तीन सौ आठ से ग्यारह तीन सौ पचास ये वाला एरिया सारा एक हैवी सपोर्ट एरिया है और जहाँ से फिर से nifty रिवर्स हो सकती है, और वही हुआ। आज देखिए, ये हमारा आज का चार्ट, चार्ट है, इसमें देखिए यहाँ से इस एरिए से फिर से nifty ने सपोर्ट लिया और, और सारा दिन nifty तकरीबन ग्यारह चार सौ बारह के ऊपर रही है। जो कल मैंने एक पॉइंट बताया था ग्यारह चार सौ बारह, उस ग्यारह चार सौ बारह से इसने बार बार सपोर्ट लिया है। ये देखिए, तो कुछ इंट्राडे के बारे में मैं आपको बता दूँ कि देखिए, हम जैसे आज हम स्टडी कर रहे हैं साढ़े तीन बजे और कल नौ बजे कोई इंडो चाइना के बीच फिर से कोई टेंशन हो जाए या कुछ हो जाए, वो एक अलग उस टाइम की बात होती है। और जो मैंने कल कहा था saturday sunday की वीडियो में, वो मैंने कहा था कि वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। और मैंने कल की वीडियो में भी कहा था कि ग्यारह छः सौ पच्चीस तक मैंने सोचा था, मैंने ये नहीं सोचा था ग्यारह पाँच सौ अड़तालीस को भी तोड़ देगा और नीचे जाकर तकरीबन ग्यारह चार सौ सत्रह पे जाकर nifty बंद होगी। तो ये चीज़ें कुछ ऐसी होती हैं, ये हम हम देखिए stock market के हैं सब सारे, तो हम सब जानते हैं कि जैसे जैसे news फ्लो आता है वैसे वैसे nifty की चाल, इंडेक्स, सब स्टॉक्स की सब की चाल बदलती है। तो ये तो कुछ news पे भी डिपेंड होता है और उसके बारे में जो भी व्यक्ति stock market में ट्रेड करता है उसको अपने आ, हर टाइम एक्टिव रहना चाहिए कि कौन सी news किस वक्त आ रही है। तो आज हम थोड़ा सा आपको इंट्राडे पैटर्न भी समझाते हैं कि क्या आपने कैसे इन लेवल्स को यूज़ करना है। देखिए, सबसे पहले ऐसे किया कीजिए कि जैसे हमने ये वाले लेवल्स आपको दिखाए हैं, आप अपने चार्ट पे हॉरिजॉन्टल लगाएँ, लाइन लगाएंगे। उस पर हॉरिजॉन्टल लाइन लगा के आपने ये सारा कुछ ऐसे ही चार्ट लगा देने हैं और फिर ये देखना है, जैसे मान लीजिए आज था, आज nifty इस एरिए में स्टार्ट हुई, तो देखिए कि क्या ये इस लाइन को क्रॉस कर रही है, और जैसे ही लाइन क्रॉस कर रही है तो फिर आप कुछ जो भी करना चाहिए बाय बाय कीजिए। और उसके बाद अगले लेवल को देखिए कि क्या यहाँ पे रेड कैंडल तो नहीं बन रही फिर से, तो वहाँ पे आपको फिर से sell करना चाहिए। मतलब इस तरह से इंट्राडे में trading होती है। इंट्राडे trading के लिए बड़ा एक्टिव रहना पड़ता है और लेवल्स को अपने चार्ट पे रखना पड़ता है। जैसे जैसे इन लेवल्स को nifty क्रॉस करेगी या कोई भी stock क्रॉस करता है तो आप समझ लीजिए कि ऊपर के लेवल को क्रॉस करे तो बाइंग साइड आ रही है, अगर नीचे की लाइंस को क्रॉस करे तो डाउन साइड आ रही है। अब अब जैसी जैसे हम ये कल कह रहे थे, मैं आपको बताता हूँ, nifty का चार्ट दिखा के बताता हूँ आपको कैसे करते हैं ये सब। ये देखिए, जैसे ये कह रहा है, ये देखिए ग्यारह सात सौ पचहत्तर, यहाँ से nifty टूटी और अगला लेवल मैंने दिया ग्यारह सात सौ छियालीस। अगर ग्यारह सात सौ छियालीस से रेड लाइन बन रही है तो आपको वहाँ से एग्जिट होना चाहिए था और फिर से नई पोजीशन देखनी चाहिए थी क्या बनती है। इसमें कोई फंसने वाली बात नहीं थी। तो तभी कहा जाता है कि इन लेवल्स को गौर से देखिए, ये लेवल्स ऐसे नहीं निकाले गए, बड़ी मेहनत से निकाले जाते हैं और कई तरह के जैसे बैट पैटर्न हो गया, हार्मोनिक हो गया, बुलिश पैटर्न, बेरिश पैटर्न, ये सब पैटर्न लगा के फिर जाकर हम निचोड़ निकाल के आपको बताते हैं कि क्या करना है और क्या नहीं। तो अब फ्रेंड्स आगे एसबीआई में देखिए 213 से इसने सपोर्ट ले ली है और और बहुत अच्छी सपोर्ट ली है और फंडामेंटली भी स्टेट bank ऑफ इंडिया काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो ऊपर के लेवल 227, 233 और 233 हमारा बड़ा रेजिस्टेंस रहेगा क्योंकि पहले भी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ चुकी है और नीचे के लेवल अगर 213 तोड़ा तो 209 अगला लेवल होगा। तो H D F C bank, H D F C bank देखिए ये है हमारी ट्रेंड लाइन, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर आ गया है, मतलब कि सपोर्ट लाइन है ये। तो सपोर्ट लाइन में ये देखिए कि अगर इसने डबल वन फोर टू को तोड़ा के ऊपर निकल गया, फिर इसको एक बड़ा ब्रेकआउट मिलेगा। अभी ये तब तक साइडवे में ही है और यहीं से घूमता रहेगा। देखिए पिछले दिन भी ऐसी रहा, 1107 से 11142 के बीच ही ये घूमता रहा। तो अब भी जब तक 1142 के ऊपर नहीं चला जाता तब तक इसमें ब्रेकआउट नहीं आ सकता। उसके बाद कोटक bank, कोटक bank में भी four one four zero eight से सपोर्ट ली है और ऊपर 1438 पे रेजिस्टेंस है और तब तक इसमें ब्रेकआउट नहीं आएगा जब तक 1507 के ऊपर नहीं निकल जाता। तो अभी ये फ़िलहाल साइडवे ही है। इंडस bank, इंडस bank ये बेरिश कैंडल बनाई है इसने क्योंकि इसने पिछली कैंडल को तोड़ा है। तो अभी कल की कैंडल देखनी पड़ेगी ये किस ओर जाती है, पर क्योंकि इसने नीचे के लेवल से सपोर्ट ली है तो इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। आईसीआईसीआई bank ये भी नीचे से लेवल से सपोर्ट ले गया। अभी कल का देखना पड़ेगा कि आईसीआईसीआई bank में क्या पैटर्न बनता है। तो banknifty की आप ये देखेंगे, ये एक price चैनल बना हुआ है, इसे price चैनल कहते हैं। इस price चैनल में देखिए जो नीचे के लेवल में आपको समझाते हैं कि ये जो लाइन है जब तक इस लाइन के ऊपर है तब तक banknifty फिर भी बुलिश है। और आपको ये भी बता दें कि ये जब तक 23390 के पास नहीं चले जाता, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे नहीं चला जाता, टच नहीं कर लेता इस लाइन को मतलब, तब तक इसमें फिर से बाइंग आनी मुश्किल है। तो फ्रेंड्स अभी इसका वेट करना चाहिए 23390 के पास, 23390 के पास ही इसका कोई ट्रेड बन सकेगा। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर ये एक बुलिश पैटर्न में है, 2177 के ऊपर इसके डबल टू नाइन जहाँ एक बड़ा रेजिस्टेंस है उसका आप अलर्ट रहिए, और नीचे 2144 और 2122 ये दो इसके नीचे के लेवल हैं। उसके बाद डॉक्टर रेड्डी, डॉक्टर रेड्डी ने बड़ी अच्छी सपोर्ट ली है, ग्रीन कैंडल है, पर कल के मामले में अगर मुकाबले में देखें तो नीचे ही है। तो अभी जब तक ये कल के मुकाबले में ऊपर नहीं कैंडल बना लेता तब तक इसमें बुलिश पैटर्न नहीं कहा जा सकता। तो इसे कल देखना पड़ेगा कि कहाँ पे ये ब्रेकआउट देता है। उसके बाद H D F C, H D F C भी साइडवे है। उसके बाद रिलायंस, रिलायंस भी साइडवे है। और सन फार्मा, रिलायंस में हम एक बात बता दें कि जब तक इस, इस लाइन को क्रॉस नहीं कर देता, मतलब 2194 को क्रॉस नहीं कर देता, तब तक रिलायंस में ब्रेकआउट नहीं आएगा। ऐसे ही सन फार्मा, सन फार्मा देखिए ये सपोर्ट लाइन है, इस सपोर्ट लाइन से इसने ठीक यहाँ से रिवर्स लिया, तो इसका मतलब ये है कि इसमें अभी बुलिश पैटर्न बन सकता है और ऊपर के लेवल 530, 537 और 540 और बड़ा रेजिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है 559 पे, और उससे छोटा रेजिस्टेंस वो दिखाई दे रहा है आपको 552 पे। तो टीसीएस भी ऐसे ही डबल टू एट नाइन के ऊपर जब तक नहीं चले जाता, या आप ये लगा लीजिए कि 2345 के ऊपर नहीं चले जाता, ये पूरी तरह ये अगर सपोर्ट लाइन को क्रॉस नहीं कर लेगा तब तक इसमें बुलिश पैटर्न नहीं आ सकता। इसके बाद इन्फोसिस, ये पूरी तरह बेरिश पैटर्न में है और 903 आप देख रहे होंगे कि एक बहुत बड़ी सपोर्ट है यहाँ पे, क्योंकि 903 से इसे ब्रेकआउट मिला था और अगर 903 से ब्रेकआउट इसने रिस्पेक्ट दी तो ठीक, अगर ये भी तोड़ दिया तो नीचे का लेवल 848 दिखाई दे रहा है। उसके बाद ये देखिए nifty 50 का एक ईगल व्यू चार्ट, इसमें आप देखिए कि ग्यारह आठ सौ उनहत्तर एक ऐसी जगह है जहाँ पे एक नया ट्रेडिंग जोन स्टार्ट होता है और ग्यारह आठ सौ उनहत्तर के नीचे अलग ट्रेडिंग जोन जिसमें अब इस टाइम हम ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो इससे भी पता चलता है कि ग्यारह आठ सौ उनहत्तर के बाद ही नया ट्रेडिंग जोन शुरू होगा। जब तक ग्यारह आठ सौ उनहत्तर market तोड़ नहीं देती तब तक हम ऊपर बारह चार सौ तीस के बारे में सोच भी नहीं सकते। तो अब फ्रेंड्स आपको जैसे दिखाई दे रहा है और मैंने अभी समझाया भी है कि हार्मोनिक पैटर्न के हिसाब से ग्यारह तीन सौ आठ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और ऊपर ग्यारह पाँच सौ अड़तालीस एक ऐसा एरिया है, ये देखिए ग्यारह तीन सौ आठ से लेकर ग्यारह पाँच सौ अड़तालीस एक ऐसा एरिया है जहां आज इसने प्रॉफिट बुकिंग भी की है, हुई है, पर नीचे से सपोर्ट भी मिल रही है ग्यारह चार सौ बारह के बीच में। जब तक ये ग्यारह पाँच सौ बारह के ऊपर नहीं निकलता तब तक इसमें ब्रेकआउट नहीं आएगा nifty में, और जब तक नीचे की ओर इस लेवल को नहीं तोड़ देती nifty तब तक नीचे की ओर ब्रेकआउट नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स अभी nifty बीच में ही है और एक टाइट ट्रेडिंग रेंज में चल रही है। ट्रेडिंग रेंज क्या है? ग्यारह तीन सौ से ग्यारह पाँच सौ पचास।
अभी nifty इसी रेंज में है। तो अब हम थोड़ा option चेन को भी देख लेते हैं कि option चेन क्या कहती है। हाँ, put call ratio 1.28 जो काफ़ी कम है और nifty को सपोर्ट देगी बुलिश पैटर्न के लिए। और इसमें भी हम बता दें कि अगर 1.65 जैसे कोई पीसीआर friday के दिन हो तो वो कोई ज़्यादा नहीं होता। क्यों नहीं ज़्यादा होता? क्योंकि friday के दिन डाटा कम होता है। ये हर चीज़ों पे डिपेंड करता है कि option चेन में कितना, कितने लाख, कितने करोड़ लोग आ चुके हैं। अब देखिए option चेन भरी हुई है, friday की option चेन कम होती है, अगर उसमें 1.65 होगा तो कोई बड़ी बात है। हाँ, अगर वन इसमें 1.65 होता तो मैं कहता कि ये बेरिश पैटर्न में है। अभी 1.23 है और पूरा देखिए ट्रेडिंग फुल हो रही है, इसमें call राइटर put राइटर दोनों साइड है, तो इसे हम कहेंगे कि हाँ ये बुलिश के लिए के फेवरेबल है 1.23। तो फ्रेंड्स अभी देखते हैं इसमें क्या है। तो इसमें option चेन में आपको दिखाई दे रहा होगा कि 11,000 से 11,300 तक एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है। ये देखिए इसमें क्या है, 11,000 पे उन्नीस लाख इक्यासी हज़ार और ग्यारह तीन सौ पे अठारह लाख छः हज़ार आठ सौ पच्चीस, और जो आज का सपोर्ट रहा वो रहा ग्यारह चार सौ। तो इस तरह से ग्यारह चार सौ पे बाईस लाख सतहत्तर लाख मतलब तेईस लाख put राइटर हैं इसमें, और सबसे ज़्यादा put राइटर इस लाइन में देखें तो सबसे ज़्यादा यहीं पे है। तो market अभी ग्यारह चार सौ को बेस सपोर्ट मान के चल रही है option चेन के हिसाब से, और रेजिस्टेंस किसे मान रही है, वो मान रही है ग्यारह पाँच सौ पचास और ग्यारह पाँच सौ को। ये आप देखिए इसी में ही प्लस हुए हैं call राइटर, बाकी सब में नेगेटिव हुए हैं, सिर्फ यहीं पे है call राइटर ग्यारह पाँच सौ से ग्यारह, क्योंकि ग्यारह पाँच सौ अड़तालीस एक ऐसा, ऐसा लेवल है कि अगर इसके ऊपर जाएंगे तो एकदम से ऊपर का फिर से जोन खुल जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करना भूलें। Thank you.